नमस्कार, स्वागत आपका निज्ट्रणी फोर पर मैं आपकी साथ पूझा राठोच शर्मा और चलिए बड़ी खबर की साथ इस वक्त के बुलिटिन की शुरुआत कर रहे हैं मनिपूर हिंसा पर मोहन भागवत का बड़ा बयान साथ ने आया कहा एक साल से शांती के इंतिजार में मनिपूर मनिपूर का हल प्रात्मिक्ता से हो ये बात कई है RSS Chief मोहन भागवत ने और साथ ही कहा कि मनिपूर अभी भी जल रहा त्राही त्राही कर रहा नकरात्मक प्रचार से समाज में मन मुटाव तो देखे ये बहुत एहम बयान RSS Chief RSS Pramukh मोहन भागवत की तरफ से आये है और ने सीधा सीधा मनिपूर को लेकर कहा नकरात्मक प्रचार से समाज में मन मुटाव और यहाँ पर प्रमुकता से ध्यान देने की जरूरत है क्या कुछ कहा सुनिए कौँ अब एक साल से मनिपूर शांटी के राहा देख रहा है उसके पहले दस साल चाहत रहा ही पुराना अगन कल्चर समाप्त हो गया ऐसे लगा और अचानक जो कल caller वहां पर कर उपश गया या उपज आया गया कि उसकी आगल में अभी तक झल रहा है तराही तराही कर रहा है कौन उस पर जान देगा प्राथम इकता दे के उसका विचार करना ये करतवे है जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संशे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा ग कि टेकनोलोजिका सहरा करके असत्य बाते पर अशी गई नितांता सत्य क्या चार का अंश्यां का विध्याका यह उप्योग नहीं करते हैं ऐसे से देश कैसे चलेगा बही आखिर सबको देश चलाना है न कि हमारे देश के सामने छुनोंतिया समप्त नहीं हुई अब सरकार बन गई वही सरकार फिर से आ गई इंडिये की और देखे मोन भागवत के इस बयान पर रियक्शन भी आने शुरू हो गई संचराउत उन्होंने बड़ा हमला किया कहा कि भागवत जी के आशिर्वाद से ही सरकार चल रही है बोलने से क्या होता है सरकार हटाईए ये का है संचराउत में लेकिन सरकार तो उनके आशिर्वाद से चल रही है बोलने से क्या होता है और चले अब इन दोनों ही बयानों को लेकर मेरे सहयोगी इंद्रजीत सीधा मुंबई से जुड़ रहे है तो इंद्रजीत यहाँ पर मोहन भागवत के इस बयान के बाद जिस तरह से विपक्ष मुखर होता नजर आ रहा है एक नई राचंदिक भैस छिड़ गई है जिब बिलकूर राचंदिक भैस छिड़ गई है क्योंकि आरेसस खुद को बताता है कि वह लोगों को जागरुक करने वाला संगटन है लेकिन देश के जो पॉलिटिकल पार्टियां है उनमें एक तरह का एक संदेश है कि RSS BJP की मदद करने वाला संगठन है और पिछले कुछ दिनों की अगर बात करें तो RSS इस चुनावां में थोड़ा कम दिखा था यही कारण है कि जो BJP अध्यक्ष जेपी नडड़ा है उनका एक बयान आया था कि अब BJP इतनी बड़ी हो गई है कि उन्हें RSS के सहारे के जरूत नहीं साइद इन सब कारणों से RSS थोड़ी नाराज जरूर हुई होगी RSS के जो सरसंग चालक है उनका बयान इस संबंद में देखा जा रहा है यही कारण है कि जो विपक्ष है वो हमलावार हो गया है विपक्ष का कहना है कि मोहन भागवत ने बोलने में काफी देर कर दी क्योंकि मणिपूर पिछले एक साल से जड़ रहा है और अभी तक वहाँ पे जो आग है वो सांत नहीं हुई है अभी जो मुख्यमंत्री है उनके काफिले पर हमला हुआ है तो विपक्ष को एक मौका जरूर मिल गया है और मोहन भागवत ने एक तरह से सरकार को संकेत दिया है कि मणिपूर के मुद्दे पर सरकार को कोई हल ढूड़ना होगा सरकार को इस पर कदम उठाना होगा साथी दुख भी व्यक्त किया है कि जिस तरह से इस चुनाव में RSS का नाम घसीटा गया जिस तरह से बिपक्ष लगातार RSS को लेकर हमलावर था और कहीं कहीं सत्ता पक्ष से भी उतनी पूछ नहीं मिल रही थी यह काराण है कि वो तोड़ा दुखी जरूर दिखे हैं लेकिन इस पर सियासत बड़ी होगी क्योंकि RSS प्रमुक्ष ने पहली बार मुखर होके कहीं कहीं सरकार को एक तरह से दिशा निर्देश दिया है सरकार को संदेश दिया है कि आप मड़ीपूर पर कुछ कीजिए